वाही गुर्ची का खाल सा वाही गुर्ची की फते तुसी देख्रियू दपन चापले आज दा अपना गुर्बानी कथा विचार दा विश है कि रोटी दे चार टुकडे कि वे अपने पाग बदल साकते ने उस्तो पहला सारे आगे बेंती है कि एस वीडियो नुँ लाइक, शेर ते सब्सक्राइब जरूर करियो कमेंट बोक्स विच जाके वाही गुर्ची जरूर लिको अथि आपनी रसना नालवी वाही गुर्ची बोलके रसना नुँ पवित्तर करो फिर आओ जान दें, जेकर तो हड़े कारो, खुशियाने मूँ मोडले, ते तुसी हर वक्त परिशान रें दियो, तै गलनु ते आननाल सुने, बस एक रोटी लेनिये, तो दे चार टुकडे करने ने, तो हड़े कार, खुशियान हमेशा ले बणिया रैन गे, इसले करना कि जदो आपा रोटी बनोनी, तवे दे पाई पैली रोटी नू, जदो ठंडा कारलिया, ओस रोटी दे चार टुकडे कारले वो, केंदेने एक टुकडे उत्ते गोड राखलो, ते ओ जाके गा, माज, या किसे कटुडूनू तुसी चार, दुज्जा, ओ टुकडा उत्ते क्य तेल, जो वे तुसी लाके खांदे, ओ लाके ते कुत्तेनू पाउ, कुत्तेनू गोडनी पोण, तीज्जा टुकडा, आपने चात्ते राख्दो, एक कावानू पादो, जोथ्य टुकडे उत्ते, ओस टुकडे उत्ते, पामे खांड राखलो, पावे तुसी शक्कर पाके ते कीडियानु पादो तुसी महीना आवे करो तो हडे कर परकत आप आजावेगी क्योंकि तुसी किसे दा रिजक पूरा कर देपयों पर मातमा तो हडा रिजक पूरा करेगा तो हाड़ी जिन्दगी वेच परशानिया ओन्दी सब्त वड़ी वजा पता किये जोद मुनुक बचे होई रोटी नू वगा देंदे दोद पैरा मीच टिक दे दोद नू जोदो कदी उबल गया ते उनू पोनेनाल साफ करके शिंक च वगा देना जो रोटी थाली वेच ता केहा जान्दाय रिजक वी फिर बद्धुवा करते वी तुम मिन्नू परमातमा इन्नाले कारपेज जिया इन्ना नू ता मेरी कदर नी मिरा अनादर करते या याद रखो जोदो मी थाली विच पभाओ ते उन्नाई लवो जो खाल लवो जी नई खाता जान्दा वो देखान्दा फिर दा कदी इदर ता कदी ओंद उन्नू चोक्के एमें दी थाते रखो जिते ओधा अनादर ना होवे ति उन्नू कुद्रत दी जेडी रचना कीडेम कोडे खाके ते टेड़ पार सकन एस तरह ओ रिजक तोहाडे ली दुमामा करेगा ते रिजक दी किती परमात्मा कदे विराधनी करता ओधुआ हमेशा कबूल होंदी ते ओर दास तोहाडी उस परमात्मा तक पंचोंदेने ते तोहाडी हरेक मांदी मुराद भी पूरी होंदी रोटी ना जे बही हो जावे आपने मिचों बही रोटी दा नाम सुनके कई जने वन सवन्ने मूं बढान लाग चांदेने पर बही रोटी सिटो ना इस दे फाइदे सुनके हैरान हो जावोगे शुगर दे मरीज दी बही रोटी खाना बोध फाइदे मांदे स्वेर दे समे बही रोटी नू दोध नाल खान नाल शुगर दास्तर काबू रेंदे शुगर वाद्दी नी जिननी सरीर नू जाई दिये ओनी रेंदी जे कर बीपी दी दिक्कत बही रोटी तो हाडेली वर्दान सा बत हो सकदी टेडिनाल जुडियां कई विमारियां इस नाल थीक हो जान दियां इस विच फाइबर बहुत जादा मात्रा जौन दे जो सरीर नू ताकत दें दे हमेशा रोटी बनों समें रोटी नू थोड़ा मोटा बनाया करू पतली रोटी वेल वेल करती हैं ते पकोन समें सारा फाइबर ते पोश्टक तात सारे साड़ी चान दे सरीर नू ताकत नी मिलती हमेशा मोटी रोटी बना के खौँ उनी छेती दवाई असर नी करेगी जिनी छेती मोटी रोटी असर करेगी नाल सरों दा तेल या देसी क्यों तुनी विच लाके हलकी मसाज करेगो सब भी मारियां दूर हो जानगे इसनाल अंदर जो भी एसिड होंदे ओ पेट दे वेच फिर गैस दे रूपिज बाहरा जानदे या पे शाप जाद आवेगा ते ओ बाहरा जावेगा इसनाल मोटापा थो कावड तो हाड़ा चेरा जड़ै ओ जवान रवेगा सरीर ते जड़ी खारी शुन दिया ओ भी ठीक हो जाएगी मोटापा दूर हो जेगा था कावड भी नहीं होएगी श्रीर नूँ भीपी दे जड़ी दिक्कत आना, कई वार बड़ा वाट जान्देया, कई वार बड़ा काट जान्देया, वी ठीक हो जाएगा इतों तग कि शुगर भी ठीक हो जाएगा जिन्नानु थायरड रोज गोलियां लेंदेने वी थायरड कत सब्सक्राइगी, जिसे नालोदा पार यहां काटजान दै ओ दी कत्वी ठीक हो जावेगी जिननानी गोड्डियां दी गरीस नी बान्दी यहां गोड्डे बैठ्थां दे उट्णशे दर दुन्दै ओ विए दिनल ठीक हो जेगे एइने फाइदेने, हाफ्ते वेचन एक वार तुसी गोड़ दी एक पेसी लेनी उन्नु पाणी वेच कोल लो बी चंगी तरहु पाणी दे वेच कोल जए, ओस नाल आपना आठा गोन गे, ते उधिया रोटिया बनो पर याद रख्यो जेडी आपाएं मिठी रोटी बनोनी है एक कदी वी कुत्तेनू नीपोनी एस नाल ओ बिमार हो जान्द है ओधे वाल चलन लाग जन्देन उन्नू खारी शुन्दी है जिस दे नाल उन्नू चमडी दे रोग लाग देन एसली एवन्नू कदी नीपोनी पोन्दी था आपा पाप चोली पवाल वांगे आपा किसे प्यासेनू पाणी या पुखेनू रोटी दिन्ने आना ता कुद्रत कई रूपा मिच आके आपनी मदद कारती इस वीच कोई चूठ नी ते कोई दोरावानी भ्यापा मिणोख किसे किसे चीजनू लेके दुखी जरूर रहने सोखदोख जिन्दगी दा हिस्सा ने ते दुखानू काट जरूर कीता जा साकते कुद्टे नू जरूर रोटी पाओ पर त्यान रखो ना ओ रोटी बही ना होवे कई वार तेन चार देन रोटी पई रहन दिये आपानू हंदय भ फ्रेमे कार देयां भी डंगरानू चाहर दू एमे ना करू जे डंगरानू वी चाहर नी है तो पाणी वेच प्योंके पआओ ते कुद्टे नू एमे दी रोटी कदी ना पआओ पर आणे समय वेच जदो सारे करदे परशाध्य बाण जान देसन सारे जी खालें देसन ता आखीर तेना कुद्टे जोगी रोटी बनाई जान दी सी एस पिछे कारण एसी कि ए आपने नालो वद चीजां देख साकते है ते अनुबावक कारते है एस कार के ए आपने दोख हरन दी ताकत वी राखते है एसली कुद्रती बनाई हर एक चीजदा सतकार करो हर एक दा पर मातमा तुहाँडी माँ फढ़ के तो हाडे बेड़े पार लांगे पर मातमा ने तुहाँडनो उना विशामिल कीते है जो दुझ्यांदा टेड परसकर जो तुसी दुझ्यांदा टेड पार देओ ते उना दिया असीसा तो हड़ा सारे दोख दर्द दूर कर देंदें किन्दे जिते दवा दारू कुछ भी कामणी ना होंदा ओथे असीसा काम नोधियान जिन्दगी देविच इन्या दवामा अन्या असीसा कठियां करो कि जोदो परमात्मा कुल जाओ ता हर सुख परमात्मा ता डिचोली पादन ताड़ा लोग ते पर लोग तो में सुखाला हो जा इस तर ते रेंद्या रेंद्या जो दोवामा ते असीसा कठियां करतें ओधी जिन्दगी जो कोई दोख दर्द नी होंदा क्योंकि ओधेले अईने हाथ मददली तेयार होंदेने कि लोड पैंते हर कोई ओधी मदद कारते परमात्मा केंदे है तुम मेरी बनाई खलकत दा त्यान राखते ते ते तेरा त्यान रखना मेरा फरज जे कर आपा चोने है कि आपावी परमात्मा दे प्यारे बनिए परमात्मा अपने हर अर्दास का बोल करन तो उन्हों कुदरते बनाई जड़ी छोटियां छोटियां चीचाने आपावी होना दा ते आनकिये जो आपावना दा टेड़ पर आंगिना ता आपना टेड बर्न वाला और परमात्मा आप पैठ है तुसी रिजकता कदी अनाधर ना करो फिर परमात्मा और रिजक भी इन्यां दुवावा करेगा भी तो अडेकार आनते तांदे पंडार परे रहेंगे फिर आओ एच छोटी जी पहल करिए तेकार खुशियां ले आएए